AWAAZ INDIA TV में आपका स्वागत है और इस वक्त हमारे साथ Ashish Kumar Gautam जी हैं, जो एक विचारक है, लेखक है, कवि है। और एक अच्छी बात यह है कि अभी वर्तमान में उनको विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो भागलपुर बिहार में है, वहाँ से मानद PhD भी मिली है। तो डॉक्टर साहब की कई कविताएँ जो है वो काफ़ी प्रसिद्ध भी हो चुकी है। अ, समाज के प्रति काफ़ी वो संवेदनशील हैं, बामसेफ में भी उन्होंने काम किया है। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपका। अ, मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जो आपके व्यक्तिमत्व के बारे में थोड़ा लोगों को बताइए, और आपने जिस तरह से कुछ डिग्री हासिल की है, जिस तरह से उपाधि हासिल की है, अ, कई पुरस्कार से आपको सम्मानित किया गया है, ये सफ़र कैसे रहा आपका?
ये सामाजिक सेवा के रूप में हमारे बाबा जी श्री मोती, जो आज के 1965-70 के दौरान वो गांव के प्रधान रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
पिताजी हमारे अध्यापक रहे श्री बाबूराम गौतम जी, जो जूनियर हाई स्कूल के प्रधान अध्यापक पद से रिटायर्ड हुए।
हम्म।
तीन भाई हम अध्यापक हैं और वाइफ भी हमारी अध्यापक हैं और शिक्षा से जुड़ाव रहा।
हम्म।
और मैं कक्षा दो से कविता लिख रहा हूँ और इस कहानी और कविता के माध्यम से जो समाज में कुरीतियाँ हैं उन पर ही हमारा अक्सर विचार आया है और हमने अपने समाज के जो दुख दर्द हैं उसी को हमने देखकर ही लिखा है।
हाँ।
या तो मैंने देश की समस्याओं पर कविता लिखा है या फिर समाज पर लिखा है।
हम्म, हम्म।
और अभी तक हमको जो है पूरे देश से राष्ट्रीय स्तर के लगभग 35 से 38 सम्मान मिल चुके हैं। और अब हमारी कई कविताएं जो है लगभग 10-15 काव्य संकलनों में भी प्रकाशित हो चुकी हैं। और मैं एक स्वतंत्र पत्रकार के रूप में भी काम कर चुका हूँ। और एफ पी आई समाचार फीचर एजेंसी में मैं ब्यूरो चीफ Basti डिवीज़न का भी रह चुका हूँ। और वर्तमान में भी मैं कई पत्र पत्रिकाओं से जुड़ा हूँ और एक स्वतंत्र लेखक के तौर पर मैं अपनी रचनाएं लिख रहा हूँ और बराबर प्रकाशित हो रही हैं। अभी 20 दिसंबर को जो है हमको विक्रमशिला विश्वविद्यालय भागलपुर से मानद PhD की उपाधि दी गई है। और हमने जो है PhD हमने जो है अभी तक हमने जो समाज में अपनी कविताएं लिखी हैं या अपने लेख लिखे हैं, जो हमारे लेख प्रकाशित हुए हैं, उनमें विशेष तौर से मान्यवर कांशीराम पर हमने एक लिखा लेख लिखा, 21वीं सदी के अंबेडकर मान्यवर कांशीराम।
PhD का विषय क्या था आपका? हम्म, हम्म।
इस लेख पर जो है हमको मानद PhD की उपाधि विक्रमशिला विश्वविद्यालय से अभी 20 दिसंबर 2021 को दिया गया है।
बहुत बहुत साधुवाद आपका, मंगल कामना है कि आपको ये PhD प्राप्त हुई है। मैं जानना चाहता हूँ कि PhD का क्या कंसेप्ट था आपके मन में और किस तरह से आपने संक्षेप में बताया कि मान्यवर साहब कांशीराम के ऊपर जो आपने लिखा है इक्कीसवीं सदी के डॉक्टर अंबेडकर, ये कैसे सोच आपके मन में आई थी?
मान्यवर साहब का जो जीवन संघर्ष था, हम जब उन्नीस सौ चौरासी में मैं कक्षा चार में पढ़ रहा था, उस समय से मैं बहुजन समाज पार्टी के लिए बहुत जानकारी तो मुझे नहीं थी कि ये पार्टी क्या चीज़ होती है, लेकिन एक चीज़ था, मैं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचारों को मैं अपने घर परिवार, मेरे चाचा श्री संत राम जी और मेरे पिताजी, ये लोग हमको किताबें देते थे पढ़ने के लिए, उस किताबों को पढ़ा। उसके बाद भी वो चर्चाएँ होती थी। हमारे घर में बहुत पहले से ही मिशन से जुड़े हुए तमाम नेता घर पर आते थे, तो उनकी बातों को सुनते सुनते मुझे भी इस क्षेत्र में इंटरेस्ट आया और जगा।
हम्म। हम्म।
तो मैंने जो है ये देखा कि बाबा साहब ने जो भी संघर्ष करके पूरे लाइफ में जो संघर्ष किया है, उस संघर्ष के बाद जो है हमको भारत का संविधान लिख करके हमें सारे अधिकारों को उन्होंने सुरक्षित और संरक्षित हमारे लिए कर दिया। लेकिन हमारा समाज जो है पढ़ा लिखा ना होने की वजह से, इतना जागरूक ना होने की वजह से, इसे जो है ये जानकारी नहीं थी कि इस देश में मेरे क्या अधिकार हैं।
सही बात है।
तो इन अधिकारों को मान्यवर कांशीराम साहब ने बहुजन समाज में जो मूवमेंट चलाया, उस मूवमेंट के माध्यम से उन्होंने हमें ये बताया कि बाबा साहब ने क्या आपको अधिकार दिया है। और उनके संघर्षों की बदौलत जब बहुजन समाज पार्टी की सरकार आई और बहन जी मुख्यमंत्री हुई, उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद जो अधिकार बाबा साहब संविधान में लिख गए थे, जो मान्यवर कांशीराम साहब ने हमें बताया था कि ये आपके अधिकार हैं, क्योंकि हमारा समाज पढ़ा नहीं था, तो बिना पढ़े ही हमारे समाज को सबको जगाया कि आपके ये अधिकार, ये अधिकार आप ले लीजिए, इस अधिकार को आप प्राप्त करिए। और फिर भी हमारा समाज अगर बहुत कुछ नहीं कर सका, लेकिन बहन जी की जब सरकार मान्यवर कांशीराम साहब के संग मूवमेंट के माध्यम से, बहुजन समाज के लोगों के माध्यम से जब आई, तो उस सरकार के माध्यम से हमारे समाज को वो अधिकार उनके हाथों में दे दिया गया, पकड़ा दिया गया कि ये लीजिए, ये आपका है, इसको पकड़िए।
हम्म हम्म।
वो चाहे नौकरी के माध्यम से हो या हमारे समाज में अंबेडकर ग्राम विकास योजना हो, या तमाम सारी योजनाएँ थी जिसके माध्यम से हमारे समाज के लोगों का विकास किया।
हम्म हम्म। राइट।
इन्हीं सबको देखते हुए मेरे मन में आया ये विचार कि मान्यवर साहब 21वीं सदी के अंबेडकर हैं और मैंने मान्यवर साहब पर ये लेख लिखा, इक्कीसवीं इक्कीसवीं सदी के अंबेडकर मान्यवर कांशीराम जी।
हम्म।
और ये लेख मेरा अंबेडकर टुडे और मिशन अंबेडकर और तमाम दैनिक पेपरों में तमाम जगह कई बार ये प्रकाशित हुआ और इस ये लेख मेरे लिए इतना सौभाग्यशाली रहा कि मुझे इस लेख पर जो है मानद PhD की उपाधि विक्रमशिला विश्वविद्यालय ने दिया।
जी, बहुत बहुत अच्छी बात है कि आपको इस लेख के ऊपर मानद PhD मिली है। डॉक्टर साहब, आप में एक संवेदनशीलता भी है, आप एक अच्छे कवि भी हैं, तो कुछ कविताएँ हमारे दर्शकों को आप बताइए कि जिससे आप लोगों को जागरूक करते हैं।
सर, हमारी एक रचना है। एक बार मैं डी फार्मा गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, तो मैं नौकरी से पहले मैं क्लिनिक चलाता था।
अच्छा।
तो मैं अपनी क्लिनिक पर बैठा था, तो हमारे बगल में एक और क्लिनिक थी, तो वहाँ पर एक नट जात के लोग होते हैं, तो उनके छोटे छोटे बच्चे थे, तो ढोल बजा के जो है वो लोगों से पैसा मांग रहे थे। तो वहाँ पर एक नेताजी आ गए और वो नेताजी जब आए तो बच्चों से वो बोले कि अरे कुछ सुनाओ भाई।
हाँ।
उन्होंने कहा साहब कुछ दे दीजिए। उन्होंने कहा कुछ सुनाओ तो फिर पैसा देते हैं। तो चूंकि वो नेता थे तो वो उन्हीं को देखकर जो है नेताओं पर उस समय एक गाना आया था, वो मुझे बहुत याद तो नहीं लेकिन उसका कुछ मतलब थीम याद है कि उन्होंने कहा कि नेताजी सफ़ेद कुर्ता पहन के बहुरुपिया बन के आए, ऐसा कुछ उनके उसमें था।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और वो उन छोटे अबोध बच्चों को वो, वो सामने ही दो थप्पड़ मार दिए।
अच्छा।
तो वहाँ पर किसी ने कुछ बोला नहीं।
हाँ।
तो हमने कहा कि भाई उनकी क्या गलती है, वो तो अबोध बालक हैं, वो तो अपने रोजी रोटी के लिए मांग रहे हैं, आपको तो ऐसा नहीं करना चाहिए।
हाँ, सही बात है। हाँ।
भाई वो आपको कुर्ता पैजामा पहने देखे वो उन्हें लगा कि हाँ नेता हैं, उन्होंने आपको खुश करने के लिए नेता वाला गाना सुना दिया, अब आप उस पर नाराज हो रहे हैं। तो ये चीज़ें मुझे बहुत ही मन को गहरी ठेस पहुंचा गई और हमने इस पर जो है अपनी एक कविता लिखी कि अन्याय देखकर खून न खौले, खून नहीं वह पानी है, कब तक सहोगे अत्याचार यह कैसी तेरी जवानी है।
बहुत अच्छा।
मरना है एक बार मरो, हर बार मौत से अच्छा है। जीवन तो एक बार मिला, ये बार बार से अच्छा है।
बहुत सही।
सुन मेरी ललकार, आज ये कसम उठा ले, जीना है सम्मान साथ ये मन में बिठा ले। संघर्ष करो सम्मान के लिए, वरना खून भी पानी है। अन्याय जुल्म सहते ही रहे तो कैसी तेरी जवानी है।
कैसी तेरी जवानी है।
उचित और अनुचित के अंतर को समझो, जीवन है अनमोल इसके मर्म को समझो। जीवन मिला है कुछ अच्छा कर जाने को, काम करो कुछ बेहतर दुनिया में नाम कमाने को।
क्या बात है।
क्रांति गुलामी की उपज है इस दुनिया में, अन्याय जुल्म की दवा क्रांति है दुनिया में।
हम्म।
मानवता के बिना अधूरी मानो तेरी जिंदगानी है, मानवता को आशीष आज बाकी सब नादानी है। अन्याय देखकर खून न खोले, खून नहीं है पानी है।
यस, बहुत ही एक क्रांतिकारी कविता डॉक्टर साहब ने लिखी है और इस क्रांति के माध्यम से, इस कविताओं के माध्यम से, रचनाओं के माध्यम से वो समाज को जागरूक करने का काम भी करते हैं। आपने कुछ वक्त तक बामसेफ में भी काम किया है, तो उस अनुभव के बारे में बताइए, किस तरह से आपने उस वक्त लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया, इकट्ठा करने का, संगठित करने का प्रयास किया?
बामसेफ में मैं यहाँ पर उन्नीस दो हज़ार पंद्रह से लेके और अभी 2020 तक हमने काम किया है।
हम्म, हम्म।
और बामसेफ के माध्यम से हम लोग कर्मचारियों के बीच में जाते थे। ये बामसेफ एक कर्मचारियों का संगठन है, तो इसमें हम लोग जाते थे तो अपने बाबा साहब के मिशन को और मान्यवर साहब के मूवमेंट के बारे में लोगों को बताया और समझाया जाता था, जिसके माध्यम से लोग जागरूक हों, इकट्ठा हों और बाबा साहब के बताए हुए रास्ते पर शिक्षित हों, संगठित हों और संघर्ष करो
सही बात है। हम्म।
के फार्मूले पर चलते हुए हम लोग, क्योंकि जो भी कुछ हमें मिल सकता है बिना राजनीति के कुछ भी संभव नहीं है, क्योंकि बहुत कुछ हम पा सकते हैं, लेकिन जो उच्चतम और अधिकतम शक्तिशाली चीज़ों के माध्यम से मिल सकता है वो राजनीति ही है, जिसके माध्यम से हम सब कुछ पा सकते हैं। तो बामसेफ के माध्यम से हमने लोगों को ये बताया और उनको जागरूक करके, इकट्ठा करके और कुछ पाने के लिए बाबा साहब के बताए हुए रास्ते शिक्षित बनो, संगठित बनो और संघर्ष करो को फॉलो करने के लिए हम लोगों के बीच में जाते रहे।
जी, तो आपने बाबा साहब के बताए हुए रास्ते को लोगों के बीच समझाया, शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो और साथ ही साथ आपने कई रचनाएं लिखी, कई कविताएं लिखी, कई लेख लिखे, इसके माध्यम से भी समाज को जागृत करने का काम किया। आपको PhD भी प्राप्त हुई, कई तरह के सम्मान भी प्राप्त हुए हैं और आज भी निरंतर आपका एक काम जारी है समाज को जागृत करने के लिए, लोगों के बीच में जागृति लाने के लिए आपका एक कार्य जो है बेहद प्रशंसनीय है। डॉक्टर साहब, आप हमारे बीच में आए, हमसे बातें की, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
Thank you.